सब्सक्राइब करें Bihar Aaspas बेल आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
करूंगा।
पर उस पार्टी में इस पार्टी में फर्क है। पार्टी अटल बिहारी वाजपेयी वाली, पार्टी अमित शाह वाली, फर्क है।
हाँ, फर्क
और, और क्या फर्क है और इस फर्क के पीछे जिम्मेदार कौन है?
जिम्मेदार कहें तो अब देखिए ऐसा ही दिखता है जो मैं पहले भी कह चुका हूं कि ये दिखता है one man show and two man army. ये सारी बातें one man show and two man army के जरिए हो रही हैं। कलेक्टिव डिसीजन तो होता नहीं है, बाकी लोगों से बातचीत होती नहीं है। जैसे कई बार मजाक में ही कहता हूं कि मान लो क्या मंत्री नहीं बना, मान लो मंत्री बना ही दिया गया होता तो क्या हो जाता। आज मंत्रियों की चल कहाँ रही है? नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा मंत्रियों का तो नाम नहीं सुना होगा आपने। किसी से कह दिया कि कोई पांच कैबिनेट मिनिस्टर का नाम बताओ तो एक दो तीन बता के फिर अटक जाएंगे, आ ऊ आ हो जाएगा। अभी आपके ज़्यादा मंत्रियों को आप जानते नहीं हैं, जानते हैं तो पहचानते नहीं हैं, पहचानते हैं तो मानते नहीं हैं, मानते हैं तो उनके पास जाओ किसी काम का तो किसी काम के नहीं है। सारा काम तो पीएमओ से हो रहा है। तो one man show and two man army. और आपने पूछा था कि क्या अंतर है अटल बिहारी वाजपेयी जी के जमाने के भारतीय जनता पार्टी में या आज हमारे अपने दोस्त और प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के ज़माने में, तो मैं यही कहूँगा ऐसा दिखता है एक तो आज ज़बरदस्त बदले की, यानी जो आपका नहीं या जो आपकी नज़रों में खटक रहा हो कोई ना कोई उस पर केस कर दो, कोई ना कोई एजेंसी छोड़ दो, चाहे चिदम्बरम हो कि चाहे लालू जी हो कि आपके अपने शशि थरूर हो कि अभी अखिलेश जी का नाम सुन रहा था, अभी आजकल में और सुना किसी किसी पे चार्जशीट की बातें होती हैं, वो भी इलेक्शन के आसपास में। ऐसा क्यों होता है भाई बदले की राजनीति? अरे डेमोक्रेसी है, सबको बोलने का अधिकार है, सबको अपनी राय रखने का अधिकार है।
शत्रु जी, मैं आपको इंटरवीन करूंगी क्योंकि हाँ, क्योंकि इसमें मेरा, मैं, मैं बहुत स्ट्रांगली इस चीज़ में इत्तेफाक रखती हूँ और अ, मेरा एक स्ट्रांग बिलीफ है और इसीलिए मैं आपको इसमें टोक रही हूँ।
अगर आप उससे एग्री नहीं करेंगी, नहीं, टोकने के पहले वो मेरा सेंटेंस तो मेरा कंप्लीट करना ही होगा।
हाँ ठीक है, आप कंप्लीट kijiye और उसके बाद मैं अपनी बात करूँगी।
कंप्लीट करेंगे उसके बाद ही आप टोक सकती नहीं तो मैं बोल दूंगा खामोश।
हाँ, खामोश।
और दूसरा मैंने कहा, प्यार से ही कह रहा हूं, दूसरा मैंने कहा कि one man show and two man army कहा ना मैंने, अब कंक्लूड करता हूं।
हम्म हम्म
यानी मोटा मोटी अगर पूछे बदले की राजनीति बता दी, खूब जबरदस्त चल रहा है, लेकिन अगर चंद शब्दों में कहा जाए कि क्या अंतर है तब के अटल जी के जमाने में और आज के जमाने में, तो यही कहूंगा कि उस वक्त लोकशाही थी और आज तानाशाही दिख रही है, तुगलकी फरमान दिख रहा है।
हम्म।